Hey guys welcome back. तो क्विक update देखेंगे हम bitcoin का, क्योंकि करंटली अगर आप देखेंगे तो bitcoin की price जो है यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स पे आ गई है और अभी bitcoin के जो बुल्स हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर और जो क्रिटिकल रेजिस्टेंस जोन है उसको करंटली यहाँ पर टेस्ट कर रहे हैं, जो यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स का एरिया बन जाता है। और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जोन है बुल्स के लिए। मतलब अगर यहाँ पर आप, अ, बुल्स ये चाहते हैं कि bitcoin की जो price है वो नए ऑल टाइम हाई पे जाए इसी साल के अंदर, तो वहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट और लास्ट जो एरिया है जो हमको देखना है वो फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स हो जाता है, जहाँ पर ये जो आने वाले हफ्ते या ये हफ्ता भी जो होगा बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि हमको क्या इस हफ्ते के अंदर bitcoin की price के अंदर वीकली कैंडल क्लोजिंग इस एरिया के ऊपर देखने को मिलती है या फिर नहीं देखने को मिलती है। करंटली आप देख सकते हैं price जो है इस लेवल पे थोड़ा सा आई है, जहां पर एक ये ट्रेंड लाइन भी बन रही है अभी price मूवमेंट के अकॉर्डिंग, और ये हमने आपसे पहले ही शेयर किया हुआ है इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस यहाँ पर यही था bitcoin की price के लिए, जब हमने यहाँ पर फोर्टी सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड का जो जोन है उसको यहाँ पर क्रॉस किया। तो वो करंटली यहाँ पर अभी जो है टेस्ट हो रहा है, इनिशियल रिजेक्शन थोड़ा सा यहाँ पर आ रहा है, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस को जब टेस्ट करते हैं तो हल्के फुल्के करेक्शन तो उसके अंदर यहाँ पर आते ही हैं जो हमको थोड़ा सा यहाँ पर देखने को मिल रहा है। लेकिन इंपॉर्टेंट अब ये है कि अगर यहाँ पर price के अंदर थोड़ा सा करेक्शन आता भी है, bitcoin की price थोड़ा यहाँ पर फॉल करके प्रॉब्ली यहाँ पर forty nine thousand five hundred dollar से लेके या सेवन हंड्रेड डॉलर्स का जो एरिया है, इस एरिया पे पॉसिबली अगर आती भी है एंड फिर बाउंस करके ऊपर की तरफ वीकली कैंडल क्लोज करे तो वो यहाँ पर ज़्यादा बेटर रहेगा बुल्स के अकॉर्डिंग। तो इसलिए यहाँ पर ये जो वीक है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, जहाँ पर अभी हल्का सा करेक्शन हमको देखने को मिल रहा है। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि अगर आपको याद होगा आपसे हम यहाँ पर 2013 और 17 के यहाँ पर जो चार्ट्स है वो आपसे हमने पहले काफ़ी शेयर किए हुए हैं, जहाँ पर हमने बात करी थी कैसे यहाँ पर 50, अ, वीकली मूविंग एवरेज जो है वहाँ से हमको अच्छा बाउंस देखने को मिला था price के अंदर। लेकिन जब वो बाउंस आए थे वो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन पे उनकी लिमिटेशन आ गई थी। इधर 13 में भी हुआ था, 17 में भी हुआ था। तो यहाँ पर अभी 2021 में अगर यहाँ पर बुल्स को पैटर्न कंटिन्यूएशन में रखना है कि price यहाँ पर जो है वो नए हाइट्स की तरफ यहाँ पर मूव करे, तो यहाँ पर ये फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स का जो ये जोन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर हमको वीकली कैंडल क्लोजिंग देखने को मिल जाती है तो वो बहुत बुलिश चीज़ होगी। फिर price के अंदर और पूरे मार्केट में भी हमको अलग ही लेवल का जो फोमो है ना वो भी देखने को मिलेगा, और price का जो मूवमेंट है वो हमको बहुत फास्ट पेस के अंदर ऊपर की तरफ जाते हुए हमको देखने को मिल सकता है। लेकिन उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो यही ध्यान रखनी है कि अभी जिस लेवल पे हम आए हैं इस लेवल पे क्या bitcoin की price इस हफ्ते में या आने वाले हफ्ते के अंदर हमको कैंडल क्लोजिंग इस लेवल के ऊपर देखने को मिलती है कि नहीं देखने को मिलती है। एंड अगर इस लेवल पे करेक्शन आते भी है तो ज़्यादा बड़े नहीं आए, पाँच परसेंट आ जाए, दस परसेंट आ जाए एट मैक्स या थोड़ा उसके अराउंड, लेकिन उससे ज़्यादा मैसिव डंप नहीं है। हल्का ही यहाँ पर स्लो थोड़ा सा डंप आए फिर राइज कर जाए, वो थोड़ा यहाँ पर बेटर रहेगा। तो वो मूवमेंट हमको बहुत देखना है, क्योंकि इसके बारे में हमने प्रीवियसली भी बात करी है, कल लाइव स्ट्रीम में भी हम बात कर रहे थे कि करंटली अगर आप चार्ट पैटर्न में देखोगे तो चार्ट पैटर्न में एक यहाँ पर बेरिश डाइवर्जेंस बन रही है यहाँ पर, लेकिन जब बुल्स बहुत स्ट्रांग होते हैं ना, जब इसमें बेरिश डाइवर्जेंस का बेसिकली मतलब ये price ऊपर जा रही है, आरएसआई नीचे जा रहा है, तो ये मैच नहीं कर रहा। तो ये बोल रहा है कि आरएसआई के अकॉर्डिंग price को नीचे एटलीस्ट यहाँ पर 40 से लेके 42 तक एक बार आना चाहिए। लेकिन एक सिनेरियो जिसके बारे में हमने कल भी बात करी थी, पहले भी बात करी है, कि जब बुल्स एक्चुअली में चार्ज लेते हैं crypto स्पेस में, एट टाइम्स हमको अच्छे मैसिव जब मूवमेंट देखने को मिलते हैं, तो ऐसी भी पॉसिबिलिटी आती है जहां पर बेरिश डाइवर्जेंस बने लेकिन price जो है उस लेवल पे करेक्शन नहीं करे, इनफैक्ट ऊपर की तरफ ही मूव करे। और ये यहाँ पर आप देख सकते हो, ये सिचुएशन जो हुई थी हमको 2020 के अंदर भी देखने को मिली थी, जहां पर price का मूवमेंट ऊपर था, यहाँ पर बेरिश डाइवर्जेंस बन रहा था, लेकिन price ने ज़्यादा करेक्शन नहीं है। क्या एट मैक्स देख सकते हो आप 10%। अब आपको समझ में आ गया होगा मैं क्यों बोल रहा था कि 10% 12% का जाए तो चलता भी है, तो 10% का करेक्शन और उसके बाद price ऊपर की तरफ मूव। तो यही जो पैटर्न है ना, अगर बुल्स यहाँ पर चाहते हैं कि price का मूवमेंट और ऊपर की तरफ हो, तो इसी तरह का पैटर्न आपको देखना है कि द-, 5 से 10, प-, 12% का करेक्शन आ भी जाए, इट इज स्टिल फाइन, लेकिन मूवमेंट ऊपर की तरफ हो, हमको मैसिव करेक्शन यहां पर नहीं चाहिए। तो वो उसी तरह का मूवमेंट आएगा तो आप समझ जाना अब price मूवमेंट उसी तरह से यहां पर हो रहा है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट यहां पर रहेगा। साथ ही में यहां पर करंटली अगर आप देखोगे सपोर्ट वाइज कौन सा लेवल हो गया, तो पहला लेवल मैंने आपको बताई दिया, ये एक थोड़ी बॉटम की यहाँ पर ट्रेंड लाइन बन रही है, जो आप यहाँ पर 49,500 से लेके 49,700 का जोन है जो मैं यहाँ पर देखूंगा, जो एक सपोर्ट जोन यहाँ पर बेसिकली बन जाता है। एंड उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एक एरिया होगा वो ये है कि, अ, प्रीवियसली हमने आपसे जो शेयर किया था, ये राइजिंग चैनल जो है, वो राइजिंग चैनल का भी जो यहाँ पर बॉटम बन जाता है वो भी अप्रॉक्सीमेटली अराउंड ये 46,700 डॉलर्स का एरिया हो गया। तो इसको भी आप नोटिस कर सकते हो, जहाँ पर ओवरऑल यहाँ पर, अ, जो 200 डेली मूविंग एवरेज जो है वो भी यहाँ पर आ गया, 20, अ, डेली मूविंग एवरेज जो है वो भी यहाँ पर आ गया। तो ये पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट जोन रहेगा। तो इन वर्स्ट के सिनेरियो, मतलब अगर और नीचे थोड़ा सा आता भी है तो ये 46,000 डॉलर जो है ना इसके नीचे नहीं जाए। तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग जो है ना एरिया है। एंड ये कितना हो गया, जैसे अगर हम बात कर रहे थे प्रीवियस बुल रन के अंदर हल्की करेक्शन आई भी, तो हाँ, तो ये मान लो सेवन, सेवन एट के अराउंड, तो इतने ही करेक्शन आए इन वर्स्ट केस, मतलब जरूरी नहीं है इतना है, लेकिन इतना ही है, इससे ज़्यादा नहीं है, इस लेवल के नीचे ब्रेक नहीं करे। तो फिर वो जो प्रीवियस वाला पैटर्न हम आपसे बात कर रहे थे ना 2020 वाला, उससे सिमिलैरिटी हम मान सकते हैं कि बुल्स अलग तरीके का चार्ज जो है यहाँ पर ले रहे हैं। ठीक है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना। तो ये जो लेवल है पूरा, अ, 50,500 डॉलर्स का बहुत इंपॉर्टेंट है। हल्का फुल्का भी करेक्शन जो आ रहा है वो ठीक है, वो चल भी जाता है, लेकिन ओवरऑल हमको 5 से 10 से ज़्यादा नहीं मिले, जितना कम करेक्शन उतना बेटर। और फिर वीकली कैंडल क्लोजिंग हमको ये देखनी है कि 50,500 डॉलर्स के ऊपर होती है कि नहीं होती है, और अगर वो होती है तो फिर bitcoin की price जो है यहाँ पर हमको और ऊपर की तरफ मूव करते हुए देखने को मिल सकती है। साथ ही में यहाँ पर आज मॉर्निंग के अंदर जब ये price के अंदर जंप आया था उसी टाइम पे यहाँ पर पेपैल की news का अनाउंसमेंट भी आया था, आप देख सकते हो 5 आवर्स अगो, जहाँ पर पेपैल ने अब इसके अंदर भी सर्विस लॉन्च कर दी है, जहाँ पर वो जो कस्टमर्स हैं अब वो crypto करेंसीज को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। तो उसके कारण भी थोड़ा अच्छा जंप आया। तो crypto को लेके अडॉप्शन भी आप देख सकते हो, मतलब रेगुलेशन सारी चीज़ें आ रही है, लेकिन यहाँ पर जो कंपनीज हैं वो सर्विसेज को रोल आउट करने से रुक नहीं रही हैं। तो रेगुलेशन आएंगे यहाँ पर, एंड रेगुलेटेड जो मार्केट्स हैं उनको रेगुलेशन किए जाएंगे उनके, एंड जो यहाँ पर दूसरी कंपनीज है मेन स्ट्रीम वाली जो रेगुलेशन को सबको देख के अभी आगे जो सर्विसेज है उसको आगे यहाँ पर ऑफर करने की कोशिश कर रही हैं, वो भी यहाँ पर अपनी सर्विसेज जो है लॉन्च करती जाएंगे। तो crypto is not going anywhere, corrections आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन वो करेक्शंस इसलिए आती है ताकि जो वीक हैंड्स हैं वो वॉश आउट हो जाए यहाँ पर, लेकिन जो ढीठ हैंड्स हैं, जो ढीठ हॉडलर्स हैं, वो ढीठे बने रहते हैं और वही है जिनको एंड में यहाँ पर फ्रूटफुल रिटर्न्स जो हैं देखने को यहाँ पर मिलते हैं। बाकी अगर आप रेगुलर update चाहते हैं तो हमारी Telegram वाली जो हवेली है वहाँ पर भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं सारी की सारी जो updates है ना हम पहले ही यहाँ पर शेयर कर देते हैं, तो डेफिनेटली वहाँ पर आइए, फ्री में भी टीच अ लॉट, तो बहुत सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पर सीखने को मिलेगी। तो गाइज आज के वीडियो में बस इतना ही। बाकी आपके क्या व्यू पॉइंट्स है bitcoin को लेके, आपको लगता है कि bitcoin की price fifty thousand five hundred dollars को इसी वीक के अंदर ब्रेक कर जाएगी और वीकली कैंडल क्लोजिंग भी इसके ऊपर हमको देखने को मिलेगी, या फिर आपको लगता है कि नहीं अभी price के अंदर एटलीस्ट हमको टेन ट्वेल्व परसेंट का करेक्शन आएगा फिर मे बी ट्राई कर सकते हैं, या फिर आप बेयर हैं कि आपको लगता है कि नहीं ये अब यहाँ पर टॉप हो गया और price जो है यहाँ पर एकदम नीचे की तरफ मूव कर रही है, प्रॉब्ली फोर्टी थाउजेंड की तरफ। क्या व्यू पॉइंट्स हैं आप कमेंट्स में डाल के यहाँ पर जरूर बताना। बाकी आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, चैनल पे भी सब्सक्राइब करिए, because that is the only thing that keeps us motivated. बाकी आप हमको Twitter के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो और हमारी Telegram वाली हवेली जो है वहां तो अभी तुरंत इफेक्ट से आप आ जाओ टू स्टे अपडेटेड। तो आज के लिए गाइस इतना ही, बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.